नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Agri Mantra, changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एएफओ के स्पेशल वीडियो के बारे में। ये MEGA SERIES चल रही है जिसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चनों का डिस्कशन करते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहें और नए नए क्वेश्चनों के साथ हम इस वीडियो को लेके आए हैं। ये वीडियो का पार्ट नंबर तेरह है। अभी तक अगर आपने पुरानी वीडियोज़ को नहीं देखा है तो देख सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पहला हमारा क्वेश्चन है, conservation centre will be set up in how many states of India to protect vultures. मतलब कि यहाँ पे वल्चर का मतलब होता है गिद्ध। गिद्ध को संरक्षित करने के लिए कितने सेंटर इंडिया में सेटअप किए जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है पाँच। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो, which of the following highest semen volume is evacuated. मतलब कि सीमन की वॉल्यूम सबसे ज़्यादा किसकी है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है पिग, सुअर की। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर थ्री है, India and Maldives got how many new UNESCO biosphere reserve. तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है तीन। मतलब कि इंडिया और मालदीव्स के बीच में तीन नए यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व हैं। ठीक है, तो ऐसे ही नए क्वेश्चनों के साथ हम इस सीरीज़ को लाए हैं। आपको इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है, साथ ही इस वीडियो को अधिक से अधिक आपको लाइक करना है। फिर आगे हम बात करते हैं, what is average yield rate of milk in India for exotic, exotic cow. Exotic मतलब विदेशी गाय की। यहाँ पे केजी पर डे की रेट के बारे में बात हो रही है कि एवरेज यील्ड, उनकी एवरेज, उनका औसत उत्पादन क्या है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पे जो एक्सोटिक काउ है उनका एवरेज जो यील्ड है मिल्क का वो है 11.21 केजी पर डे। ठीक है, ये हो गया आपका, अ, विदेशी गाँव के लिए, एक्सोटिक काउ के लिए। अगर हम देसी गाय की बात करें, यानी कि इसको हम इंडिजीनियस काउ कहते हैं। ठीक है, इंडिजीनियस जो काउ है उसका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो है 3.7 केजी पर डे, ये भी आपको याद रखना है। और फिर आपका इंडिजीनियस जो बफेलो है, मतलब देसी जो भैंसे हैं, उनका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो है 6.19 केजी पर डे। ठीक है, ये आपको याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। एक चीज़ और आप जान लीजिए, अ, जो इंडिजीनियस काउ है उसका जो शेयर है वो है लगभग 10%। ठीक है, ऐसे याद रख लीजिए सिंपली। और जो देसी भैंसे है, मतलब इंडिजीनियस जो बफेलोज हैं, उनका जो शेयर है इंडिया में मिल्क प्रोडक्शन वो लगभग 35% है। ये हम लेटेस्ट डाटा के अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं। और जो एक्सोटिक काउ हैं उनका जो मिल्क शेयर है वो लगभग 1% है। ठीक है, तो इनकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है लेकिन इनका शेयर जो है वो कम है। लेकिन आपको याद रखना है, मेन तो यही है कि एक्सोटिक काउ जो है वो एक दिन में लगभग 11 केजी दूध देती है। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, लेटेस्ट क्वेश्चन था। और एक चीज़ और है, जो स्टूडेंट्स सोचते हैं कि एएफओ में सबसे ज़्यादा करंट आता है, तो करंट तो आता है, लेकिन एक चीज़ और है, करंट जैसे आपका साठ क्वेश्चन है तो साठ के साठ क्वेश्चन करंट थोड़ी आएंगे, उसमें कुछ बेसिक क्वेश्चन भी आएंगे ना, तो बेसिक क्वेश्चनों को भी आपको साथ लेके चलना है, साथ ही करंट को भी आपको पढ़ना है। तो करंट आप Agri Mantra के साथ बहुत अच्छे से बूस्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर है how many cities of India will face water risk in 2050, 2050 तक कौन सी कितनी सिटीज़ में इंडिया वाटर क्राइसिस या वाटर रिस्क को फेस करेगा, तो इसका आंसर जो है वो है थर्टी। आगे हम बात करते हैं which is the best feed for milk fish, तो इसका जो आंसर है वो है लैब लैब। क्वेश्चन नंबर सात, the surface of freshly cut timber should be, जो, अ, सरफेस होनी चाहिए, जो जगह होनी चाहिए फ्रेशली कट मतलब अभी कटा हुआ है टिम्बर, तो उसका जो सरफेस होना चाहिए वो जो होना चाहिए हार्ड एंड साइन, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की, maximum number of tractor being manufacture in India are H P range. तो जो सबसे ज़्यादा जो नंबर मतलब एच पी रेंज का पूछा गया है, हॉर्स पावर की रेंज पूछी गई है इंडिया में कि किस टाइप के हॉर्स पावर को सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चर किया जाता है इंडिया में। तो इंडिया में जो है वो आप याद रखिएगा 25 टू 36 एच पी यानी कि 25 से 36 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर को सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि सबसे ज़्यादा पूछ रहा है, ठीक है, maximum number of tractor HP की रेंज में पूछ रहा है, तो 25 से 36 हो गया। अब ये क्वेश्चन ये नहीं बोल रहा है, कंफ्यूज मत होना, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज भी होंगे कि सर वो तो 50 हॉर्स पावर भी इंडिया में चलता है, 60 हॉर्स पावर भी चलता है, तो ये मैन्युफैक्चर तो होते हैं लेकिन इनका जो प्रोडक्शन है वो कम है, उत्पादन कम है। एवरेज उत्पादन की बात हो रही है, औसत उत्पादन की सबसे ज़्यादा रेंज की बात हो रही है, तो 25 से 36 हॉर्स पावर तक की होती है। बाकी इंडिया में आपको 50, 60, 65 एचपी तक का ट्रैक्टर भी मिल जाएगा, ठीक है। इसके रिगार्डिंग एक क्वेश्चन और, अगर वो पूछे कि, अ, best tractor selling brand in India, सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर सेलिंग मतलब बेचने वाला ब्रांड कौन सा है, तो वो है आपका महिंद्रा। महिंद्रा जो ट्रैक्टर्स है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा सेलिंग करने वाला ट्रैक्टर है, ठीक है। इसके ट्रैक्टर वि-, विदेशों में भी जाते हैं, तो आपको इसको याद रखना है, सेलिंग में सबसे आगे है महिंद्रा, ठीक है। Question number नौ, who release the N C A R E report on the estimating the economic benefits of investment in monsoon mission and high performance computing facility. तो यहाँ पे एक N C A R E report के बारे में बात हो रही है, वो कितने, कि, किन्होंने दी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो हमारा डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने ये रिपोर्ट को सबमिट किया है। फिर आगे बात करते हैं the average size of operational holding as per agriculture census 2015-16। तो यहाँ पे एवरेज साइज की बात हो रही है, इंडिया की लैंड होल्डिंग की बात हो रही है, तो ये आपको एग्जैक्ट याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, ठीक है। हम यहाँ पे बता देते हैं 1.08 हेक्टेयर जो है वो एवरेज लैंड होल्डिंग है इंडिया की, तो यहाँ पे आंसर होगा बी।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इसको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 11 है, choose the right sequence of highest vegetable area and producing country in the world. तो यहाँ पे जो वर्ल्ड वाइड वेजिटेबल का प्रोडक्शन हो रहा है उसका यहाँ पे बात हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो वेजिटेबल का प्रोडक्शन है वो है चाइना का, फिर है इंडिया का, फिर यूएसए का। तो राइट आंसर है हमारा यहाँ पे डी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे बात हो रही है Kottur elephant rehabilitation centre is set to become largest care centre in the world, where is located. मतलब कि जो हाथी का एक, अ, सेंटर है जहाँ पे उनका हम, अ, लालन पालन करते हैं या उनकी केयर करते हैं, तो ये सबसे बड़ा, अ, केयर सेंटर है, लार्जेस्ट केयर सेंटर है पूरी दुनिया का। ये कहाँ पर एस्टेब्लिश्ड है, कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो ये जो है हमारा इंडिया में स्थित है, लोकेटेड है इंडिया में, भारत में, और भारत में है ये तिरुवनंतपुरम में, ठीक है। तिरुवनंतपुरम जो है वो केरला में है, ठीक है। अगर स्टेट पूछे तो केरला और जगह पूछे तो तिरुवनंतपुरम। बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। Under priority sector lending RRBs must give what percent of total outstanding to agriculture sector. ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा परसेंटेज शेयर है वो है 18%। फिर क्वेश्चन नंबर 14, first solar based water supply project of India has been launched in which state. देखिए क्वेश्चनों को अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे सोलर बेस्ड वाटर सप्लाई की बात कर रहा है, ठीक है, solar based water supply project की बात कर रहा है, मतलब कि सौर ऊर्जा पर आधारित वाटर सप्लाई यानी कि जल सप्लाई की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। तो ये जो है ये है आपका अरुणाचल प्रदेश में। आपको याद रखना है पहला solar based water supply project जो है इंडिया का वो अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। एक क्वेश्चन और है जो आपको याद रखना है, अगर वो पूछे India's largest solar power plant, ठीक है, India's largest solar power plant की वो बात करे तो ये आपका मध्य प्रदेश में है, ठीक है, रीवा में, रीवा एक डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का। तो अगर वो पूछे कि इंडिया का लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट कहाँ पर है तो वो मध्य प्रदेश में है। और अगर पूछ रहे हैं first solar based water supply कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश में। दोनों अलग-अलग क्वेश्चन है, कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 है, bunchy top of papaya caused by MLO spread by, मतलब कि बंची टॉप होता है पपाया का वो एमएलओ से होता है, कॉज होता है, और ये फैलता किससे है, स्प्रेड किससे होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है लीफ हॉपर। लीफ हॉपर से ये फैलता है। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की, which crop is in India has maximum area under irrigation. सबसे ज़्यादा एरिया जो है इरिगेशन में वो राइस में, पेडी में, धान में है, ठीक है। तो आपको इसको याद रखना है। और आगे बढ़ते हैं, the second irrigation commission in India was found. जो दू-, दूसरी जो, अ, इरिगेशन कमीशन आई थी इंडिया में वो 1972 में आई थी, ठीक है। अगर अब वो पहली इरिगेशन कमीशन की बात करें तो वो आई थी आपकी 1901 में, 1901 में आई थी first irrigation commission. Second irrigation commission जो है वो 1972 में आई थी, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं, India's first robotic dairy plant was opened by which dairy for milk and milk product. यहाँ पे रोबोटिक डेयरी की बात हो रही है, मतलब रोबोट्स की बात हो रही है। यहाँ पे कौन, इंडिया की कौन सी रोबोटिक डेयरी है जिसने मतलब कि मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे ओपन किया है रोबोट्स को। रोबोटिक डेयरी है, रोबोट जहाँ पे काम करते हैं, तो वो आपकी अमूल है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। फिर आगे बात करते हैं, who has been won prestigious W T W H O world no tobacco day 2018 award. मतलब कि नो टोबैको डे 2018 का अवार्ड किसने जीता है, यहाँ पे ये बात हो रही है। तो एस के अरोरा साहब हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया है, नो टोबैको डे 2018 का अवार्ड, ये भी आपको याद रखना है। फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20, the instrument which is used for sowing of seed with fertiliser together at a time. ठीक है, तो यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट की या मशीन की बात हो रही है जिसमें हम सोइंग कर रहे हैं सीड्स की फर्टिलाइज़र के साथ। ठीक है, यहाँ पे उसने हिंट, हिंट दे दी कि सीड के साथ अगर आप फर्टिलाइज़र सो कर रहे हैं तो उस मशीन को हम क्या कहते हैं, तो सभी लोग जानते होंगे, उस मशीन को बोलते हैं हम फर्टिकम सीड ड्रिल, या फिर कहीं कहीं सीड कम फर्टी ड्रिल भी लिखा रहता है। अगर वो अकेला सोइंग ऑफ सीड्स की बात होता तो आंसर हमारा सीड ड्रिल हो जाता, लेकिन उसने फर्टिलाइज़र की बात कर दी है, मतलब सीड के साथ हम फर्टिलाइज़र को भी सोइल में दे रहे हैं, तो फिर वो सीड कम फर्टिलाइजर या वर्टिकल सीड ड्रिल हो जाएगा। ठीक है, ये सीरीज़ बहुत मज़ेदार थी, नए नए क्वेश्चनों को आपके साथ अवगत कराया। आई होप आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। ठीक है, आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो पुराना जो पार्ट था उसमें पूछा गया था जो रानीखेत डिसीज़ होती है, शॉर्ट में जिसको आरडी कहते हैं, वो किससे कॉज होती है, तो वो एक वायरस से होती है, वायरल से होती है उसको, ये, ये एक वायरल डिसीज़ है। ठीक है, एक चीज़ और जान लीजिए रानीखेत डिसीज़ का, इसको हम न्यू कैस्टल डिसीज़ भी कहते हैं। ठीक है, एनसीडी न्यू कैस्टल डिसीज़ भी रानीखेत डिसीज़ का ही नाम है। अब हम इस, अ, क्वेश्चन ऑफ द डे की बात कर लेते हैं। State number of number one is in pulse and oil seed production, मतलब कि कौन सा वह राज्य है जहां सबसे ज़्यादा दाल का और ऑयल सीड्स का यानी तेल वाली फसलों का उत्पादन प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई एक आपका सही आंसर है, उस आंसर को आपको कमेंट में बताना है। पहला है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, न्यू दिल्ली और महाराष्ट्र। इन्हीं में से कोई एक राइट आंसर है, ये स्टेट है जो कि सबसे ज़्यादा ऑयल सीड और पल्सेस का प्रोडक्शन करता है इंडिया में। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसको अधिक से अधिक लाइक करें। अगर Agri Mantra चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही चाहें तो Agri Mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी आप जुड़ सकते हैं। एग्जाम की तैयारी में बहुत अच्छे से लगे रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।